जब भी भारत में संविधान का जिक्र होता है तब बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar का नाम लिया जाता है। बाबा साहेब को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया क्योंकि संविधान को तैयार करने में उनका सबसे बड़ा योगदान था। उसके कारण उन्हें संविधान निर्माता कहा गया। लेकिन आखिर क्यों संविधान को बनाने के लिए बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar को ही चुना गया और बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar के साथ वो कौन थे जिन्होंने भारत के संविधान को जन्म देने में अपना अहम योगदान दिया? नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं bheem sena। बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar का नाम अक्सर आपने संविधान से रिलेटेड सुना होगा। आपने सुना होगा कि बाबा साहेब को संविधान निर्माता कहा जाता है, लेकिन आपको शायद ये नहीं पता होगा कि उन्हें संविधान निर्माता कहा क्यों जाता है, और आपको ये भी शायद नहीं पता होगा कि उनके साथ वो कौन लोग थे जिन्होंने उनकी मदद की संविधान लिखने में। आइए आज इसी कहानी को जानते हैं। कई कुर्बानियों के बाद भारत देश ब्रिटिश गुलामी से आज़ाद हुआ। दशकों तक चले संघर्ष और आंदोलनों के बाद अंग्रेजी हुकूमत भारत छोड़ने पर मजबूर हो गई और 14 अगस्त 1947 को आधी रात भारत के आज़ाद होने का ऐलान हुआ और सुबह के अखबार की सुर्खियां भारत के आज़ाद होने की खबर दे रही थी। भारत आज़ाद हो चुका था। उसके बाद संविधान बनने की चर्चा हुई और चर्चा में एक नाम सामने आया, बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar। भारत का नया संविधान तैयार करने के लिए 29 अगस्त 1947 को एक Drafting Committee का गठन किया गया। कमेटी का अध्यक्ष बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar को बनाया गया। कमेटी में 7 सदस्य थे। इनमें से कुछ आईएएस ऑफिसर थे, कुछ वकील भी थे जिन्होंने भारत के संविधान का निर्माण किया। सबसे पहले बात बाबा साहेब bhimrao ambedkar की करते हैं। बाबा साहेब 64 विषयों में मास्टर्स थे। उन्हें 9 भाषाओं का ज्ञान था। उनके पास कुल 32 डिग्रियां थीं और उन्होंने लगभग 21 वर्षों तक दुनिया के सभी धर्मों का तुलनात्मक तरीके से अध्ययन किया था। bhimrao ambedkar ने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में सिर्फ 2 साल 3 महीने में 8 साल की पढ़ाई को पूरा कर लिया था। ये लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से डॉक्टर ऑफ साइंस नामक मूल्यवान डॉक्टरेट की डिग्री हासिल करने वाले दुनिया के पहले और एकमात्र व्यक्ति बने और इसी वजह से उन्हें संविधान का निर्माण करने की जिम्मेदारी दी गई। बाबा साहेब के साथ संविधान का निर्माण करने के लिए नरसिंह गोपाला स्वामी अयंगर को भी चुना गया। नरसिंह संविधान सभा की Drafting Committee के सदस्य होने के साथ-साथ राज्यसभा के नेता और भारत की पहली मंत्री परिषद के कैबिनेट मंत्री थे। वो मद्रास सिविल सर्विस में अधिकारी थे। उन्होंने वेस्टले स्कूल, प्रेसिडेंसी कॉलेज और मद्रास लॉ कॉलेज से शिक्षा प्राप्त की थी और इस वजह से उन्हें संविधान निर्माण करने की जिम्मेदारी सौंपी गई।
और एक सदस्य के रूप में चुना गया। तीसरे सदस्य थे अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर। अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर भारतीय कानून विद्वान थे। उनको कानून की पूरी नॉलेज थी। उन्होंने 1899 में मैट्रिक की परीक्षा पास करके मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से इतिहास की पढ़ाई की थी। अपने खाली समय में वो कानून की क्लासेस अटेंड किया करते थे और साथ ही उन्होंने बीएल एग्जाम भी पास किया था, जिसकी वजह से उन्हें भारतीय संविधान सभा के सदस्य के रूप में चुना गया था। संविधान सभा के चौथे सदस्य थे कन्हैया लाल मुंशी। उनके पास भी डॉक्टर की डिग्री थी, जिसकी वजह से उन्हें डॉक्टर एम मुंशी का दर्जा दिया गया था। 30 दिसंबर अठारह सौ सत्तासी को गुजरात के भरूच में जन्मे डॉक्टर एम मुंशी ने 1902 में बड़ौदा कॉलेज में एडमिशन लिया था और ये फर्स्ट क्लास से भी पास हुए थे। वहीं 1907 में अंग्रेजी विषय में सबसे ज़्यादा मार्क्स हासिल करके उन्हें बीए की डिग्री भी शामिल कर ली थी और वो एलाइट प्राइज से सम्मानित किए गए थे। बाद में इसी यूनिवर्सिटी से उन्हें ऑनर्स की डिग्री भी मिली थी। 1910 में मुंबई से एलएलबी की डिग्री हासिल करके उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट के वकील के रूप में काम करना शुरू किया और रजिस्ट्रेशन करवा लिया था। और इन सभी उपलब्धियों को हासिल करने के बाद आज़ादी के पश्चात उन्हें भारतीय संविधान के निर्माण के लिए चुना गया। वहीं संविधान का निर्माण करने वाले पांचवें सदस्य थे सर सैयद मोहम्मद सादुल्ला। वो ब्रिटिश कालीन भारत में असम के प्रीमियर तथा राजनीतिज्ञ, कानूनी विद्वान, संविधान सभा के प्रमुख सदस्य और असम यूनाइटेड मुस्लिम पार्टी के प्रमुख राजनेता थे। उन्होंने गुवाहाटी के कॉटन कॉलेज और कलकत्ता के प्रेसिडेंसी कॉलेज से शिक्षा प्राप्त की थी। उनके पास एमए और बीएल की डिग्री भी थी। संविधान का निर्माण करने हेतु चुने गए छठे सदस्य थे न्यायपति माधव राव। श्री न्यायपति माधव राव। न्यायपति माधव राव भारतीय सिविल सेवक और प्रशासक थे। उन्होंने 1941 से 1945 तक मैसूर स्टेट के दीवान के तौर पर कार्य किया था। बाद में वो भारतीय संविधान की डॉक्टर bhimrao ambedkar की अध्यक्षता वाली प्रारूप समिति के सदस्य बने थे। एन एम राव ने फर्स्ट रैंक के साथ मैसूर सिविल सर्विसेज परीक्षा पास की थी। इसके लिए उन्हें क्रैमिकल मेडल से सम्मानित किया गया था। उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर के तौर पर भी काम किया था। प्रारूप समिति के सातवें सदस्य थे त्रिवेलोर थत्ते कृष्णमाचारी। बाद में उन्होंने 1956-58 और 1964-66 तक भारतीय वित्त मंत्री का कार्यभार संभाला था। उन्होंने तमिलनाडु में स्थित डीआरबीसीसीसी हिंदू कॉलेज में पढ़ाई की थी। उसके बाद मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से ग्रेजुएशन किया था। एक लंबा समय लगने के बाद भारत का संविधान तैयार हुआ।
अंबेडकर को सिर्फ Drafting Committee का अध्यक्ष बनाया गया था, लेकिन संविधान तैयार करने में इनकी भूमिका सबसे अहम रही थी। इसका एक उदाहरण Drafting Committee के सदस्य रहे टी टी कृष्णाचारी के उस भाषण से समझा जा सकता है जो उन्होंने नवंबर 1948 को संविधान सभा में दिया था। अपने भाषण में अंबेडकर की भूमिका के बारे में बताते हुए टी टी कृष्णाचारी ने कहा था कि संविधान को तैयार करने वाली Drafting Committee में 7 सदस्य थे। उनमें से एक सदस्य ने इस्तीफा दे दिया, एक सदस्य की मौत हो गई, एक सदस्य अमेरिका में थे और एक सदस्य सरकारी मामलों में इतना उलझे थे कि वो अपनी जिम्मेदारी को निभा नहीं पा रहे थे। 2 सदस्य दिल्ली से दूर थे और कमेटी की कार्यवाही में हिस्सा नहीं ले पा रहे थे। इस तरह संविधान को लिखने का भार डॉक्टर बाबा साहेब bhimrao ambedkar पर आ पड़ा। हम सबको उनका आभारी होना चाहिए क्योंकि इस जिम्मेदारी भरे काम को उन्होंने सराहनीय तरीके से अंजाम दिया। संविधान तैयार करने वाली Drafting Committee में अध्यक्ष के तौर पर अंबेडकर का चयन यूं ही नहीं हुआ था। उनकी राजनीतिक योग्यता, कानूनी दक्षता और भाषाई ज्ञान के कारण उन्हें अध्यक्ष बनाया गया। इतना ही नहीं, संविधान सभा में उठने वाले सवालों का जवाब देने और प्रावधानों के बीच संतुलन बनाने में अंबेडकर की भूमिका अहम रही। इसका असर भारतीय संविधान में देखने को मिलता है, इसलिए उन्हें संविधान निर्माता कहा जाता है। संविधान को बनने में 2 साल 11 महीने और 17 दिन का समय लगा था। भारतीय संविधान में संविधान सभा के जिन 284 सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे, उनमें से 15 महिलाएं भी शामिल थीं। ये कहानी संविधान के बनने की है। संविधान को अकेले बाबा साहेब डॉक्टर bhimrao ambedkar ने किस तरीके से पुरजोर कोशिश कर संभाला और बनाया, ये उसकी कहानी है। क्यों बाबा साहेब को चुना गया, ये भी हमने आपको बताया। आपको हमारी video कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।